Dosto Borzo एक best part time courier delivery job है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने अभी Borzo में अपना आईडी क्रिएट किया है और आईडी क्रिएट करते बराबर मैंने यहाँ पर एक ऑर्डर भी डिलीवर किया है। एक ऑर्डर का जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो एक सौ दो रुपये मुझे मिले हैं। अब ये ऑर्डर कितने किलोमीटर की थी और Borzo में किलोमीटर का कितना पैसा दिया जाता है, प्लेटफॉर्म चार्ज कितना कट होता है, वो पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। फिर इसके बाद मैं आपको Borzo के ज्वाइनिंग प्रोसेस की कंप्लीट जानकारी आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ। अब ये जो एक ऑर्डर के एक सौ दो रुपये मुझे मिले हैं, इसका मैं आपको पिकअप का लोकेशन और ड्रॉप का लोकेशन यहाँ पर पहले दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, इस ऑर्डर को पिक करने के लिए मुझे लगभग 0.1 यानी कि 100 मीटर इस ऑर्डर को पिक करने के लिए जाना पड़ा और ऑर्डर को डिलीवर करने के लिए 10.77 यानी कि लगभग 11 किलोमीटर ऑर्डर को डिलीवर करने के लिए जाना पड़ा। तो अगर पिकअप का और ड्रॉप का लोकेशन अगर हम टोटल कैलकुलेशन अगर कर ले तो लगभग 11 किलोमीटर का ही ये पिकअप और ड्रॉप का लोकेशन हो रहा है। तो 11 किलोमीटर के मुझे यहाँ पर एक सौ दो रुपये मिले हैं। लेकिन ये जो ऑर्डर था ये एक सौ दो रुपये का नहीं था, ये टोटल ऑर्डर था एक सौ अट्ठाईस रुपये का। अब एक सौ अट्ठाईस रुपये में से छब्बीस रुपये Borzo ने अपने यहाँ पर प्लेटफॉर्म चार्ज के कट किए हैं, वो भी आप यहाँ पर देख पा रहे हो, और बचे हुए एक सौ दो रुपये का यहाँ पर मेरा अर्निंग हुआ है। तो Borzo, इसीलिए मैं जैसे कि आपको बताया कि Borzo एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहां पर आप पार्ट टाइम काम करके एक अच्छा अर्निंग कर सकते हो। अब ये ऑर्डर डिलीवर करने के लिए मुझे लगभग जो टाइमिंग मुझे लगा है वो हुआ है पौने एक घंटे का, यानी लगभग एक घंटा हम पकड़ लेते हैं। एक घंटे में मेरा यहाँ पर जो अर्निंग है वो एक सौ दो रुपये का हुआ है। तो अगर हम पार्ट टाइम तीन चार पाँच घंटे भी अगर हम काम करते हैं अपने टाइमिंग के हिसाब से, तो यहाँ पर आप 300, 400, 500, 600 रुपए का अर्निंग कर सकते हो। और अगर आप फुल टाइम काम करते हो तो फुल टाइम में यहाँ पर आप मिनिमम 500 रुपए से लेकर 1000, 1100, 1200 रुपए तक का भी अर्निंग कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात Borzo में यह है कि यहाँ पर आपको ऑर्डर के लिए वेट नहीं करना। जब भी आपके पास समय हो या आप ऑलरेडी कहीं पर जॉब कर रहे हो, जॉब का आपका काम खत्म होते बराबर अगर आप यहाँ पर Borzo में लॉगिन कर लेते हो, लॉगिन करने के बाद आपको तुरंत ऐप में ऑर्डर दिखाई देंगे। यानी आपको इन ऑर्डर में से कोई एक ऑर्डर आपको सिलेक्ट करना है और जो ऑर्डर आप सिलेक्ट कर लेते हो उस पर फिर आपको वो ऑर्डर को जाकर डिलीवर करना है। तो इसलिए आपको यहाँ पर ऑर्डर के लिए वेट करने की जरूरत नहीं है। ऑलरेडी आपको ऐप में ऑर्डर दिखाई देंगे। जो भी आपको लोकेशन नज़दीक दिखे या फिर आप जिस भी लोकेशन में ऑर्डर लेके जाना चाहते हो वो आपको ऑर्डर यहाँ पर से पिक कर लेनी है, यानी कि आपको सिलेक्ट कर लेनी है और फिर उस ऑर्डर को आपको जाके कस्टमर के पास डिलीवर करना है। दोस्तों यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आपका यहाँ पर आईडी आप क्रिएट कर लोगे और आईडी क्रिएट करने के बाद जब हमें यहाँ पर ऑर्डर डिलीवर करने के लिए जाना होता है, ऐप का यूज़ करना होता है, तो ये जो Borzo का ऐप है ये अदर ऐप से थोड़ा सा अलग है। तो ज़्यादातर नए लोगों को कैसे हमें यहाँ पर लॉगिन करना है, कैसे ऑर्डर को पिक करना है, कैसे डिलीवर करना है और ऑर्डर पिक करने के बाद डिलीवर करते टाइम हमें किन बातों का ध्यान रखना है वो पता नहीं होता, जिसके कारण उनसे कुछ गलतियाँ हो जाती है। तो Borzo में पहले दिन कैसे काम करना है, कैसे ऑर्डर डिलीवर करना है, ये वीडियो के लास्ट में ज़रूर देखना। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।
दोस्तों अब बात करते हैं borzo के ज्वाइनिंग प्रोसेस के बारे में। और ज्वाइनिंग के दौरान मैं आप लोगों को borzo अभी किन किन शहरों में काम कर रहा है, यानी कि आप कौन कौन से शहरों में borzo में ज्वाइन कर सकते हो, वो भी ज्वाइनिंग प्रोसेस के दौरान बताने वाला हूँ। तो borzo में ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जैसे कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक। व्हीकल की अगर बात करें तो व्हीकल में आप यहाँ पर बाइक, स्कूटी या फिर ईवी बाइक से भी ज्वाइन कर सकते हो। अब ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में borzo ऐप का लिंक दिया है। जैसे आप उस लिंक पर आप क्लिक कर देते हो, आप सीधा प्ले स्टोर पे आप कनेक्ट हो जाओगे, वहां से आपको borzo का ऐप डाउनलोड कर लेना है। और मैंने इसका जो Referral Coad है वो Referral Coad भी डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है। Referral Coad का यूज़ आप ज्वाइनिंग प्रोसेस के दौरान अगर आप करते हो तो इससे आपको ज्वाइनिंग बोनस भी मिलता है। और आप यहाँ पर आपका आईडी एक्टिव होने के बाद अगर आप अपने दोस्तों को borzo में आप ज्वाइन कराते हो तो उस पर फिर आपको रेफरल बोनस भी मिलता है। तो जैसे आप ऐप को डाउनलोड कर लोगे, डाउनलोड करने के बाद इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आपको नीचे यस पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपकी जो लैंग्वेज है वो लैंग्वेज आपको यहाँ पर से सिलेक्ट करनी है और नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और नीचे लॉगिन और रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। फिर ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पर कौन-कौन से शहरों में ज्वाइन कर सकते हो, मैं पहले आप लोगों को यहाँ पर जो शहर है वो सारे शहरों के ऑप्शन जो यहाँ पर दिए गए हैं वो दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले है मुंबई, बेंगलुरु, दिल्ली, हैदराबाद, अहमदाबाद, चेन्नई, कोलकाता, सूरत, पुणे, जयपुर, गोवा, कानपुर, इंदौर, भोपाल, छत्तीसगढ़, लखनऊ, उत्तराखंड, उदयपुर, अमृतसर, जोधपुर, कोटा, गुवाहाटी। तो इनमें से आप जिस भी शहर में आप ज्वाइन करना चाहते हो उस शहर के आगे आपको टिक कर देना है और नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना फर्स्ट नेम और नीचे लास्ट नेम एंटर कर देना है। फिर नीचे दो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट और दूसरा है पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट। तो इसमें से आपको जो पहला है फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट उस पर टिक कर देना है। अगर आप पार्ट टाइम भी काम करना चाहते हो तो भी आप पहला ही जो ऑप्शन है उसे सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि होता क्या है अगर आपके पास कभी-कभी संडे या कोई ऐसा दिन होता है कि जिस टाइम आपके पास पूरा समय होता है यहाँ पर काम करने के लिए, तो अगर आपने पार्ट टाइम वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया तो फिर आप फुल टाइम काम नहीं कर पाओगे, इसलिए आपको फुल टाइम पे ही यहाँ पर क्लिक करना है। फिर चाहे आप पार्ट टाइम भी काम करना चाहो तो आप कर सकते हो। जैसे इसमें से कोई भी आप ऑप्शन सिलेक्ट कर लेते हो, नीचे आपको Referral Coad एंटर करना है। Referral Coad आप यहाँ पर स्क्रीन पर भी देख पा रहे हो और वैसे मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो जैसे आप यहाँ पर Referral Coad एंटर कर देते हो, नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना जो सेल्फी है वो लाइव सेल्फी यहाँ पर देना होता है और नीचे जैसे आप सेल्फी यहाँ पर अपलोड कर दो, अपलोड अ फोटो पे क्लिक कर देना है।
फिर इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड का बैक साइड और फ्रंट साइड का फोटो अपलोड करना है और नीचे अपलोड अ फोटो पे क्लिक कर देना है। फिर फिर यहाँ पर पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना है और नीचे अपलोड अ फोटो पे क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो आपका अकाउंट नंबर है, बैंक अकाउंट नंबर, वो यहाँ पर डालना है और नीचे आईएफएससी कोड, फिर नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाता है। नीचे आपको जो ये छोटा बॉक्स दिखाई दे रहा है I agree के आगे, उस पर टिक करना है और साइन अप पे क्लिक कर देना है। अब जैसे कि आप देख पा रहे हो वेरिफिकेशन इन प्रोसेस, अभी आपका जो आईडी है वो एक्टिव नहीं हुआ है। आपको करना क्या है, how to work पे क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा, your profile is approve. अब नीचे आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने जो ऐप का मेन होम पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हो आपको आपका नाम, आपका जो फोटो आपने यहाँ पर लिया है वो फोटो आपको दिखाई देता है। अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो आपका आईडी है वो आईडी एक्टिव होने में लगभग कुछ घंटों का समय लगता है, तो इसलिए आपको एक दिन या दो दिन का वेट करना है और जब भी आपका आईडी एक्टिव हो जाए तब आपके सामने इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर नीचे देख पा रहे हो, नीचे यहाँ पर चार ऑप्शन आते हैं। पहला है ऑर्डर का, दूसरा है प्रोफाइल, तीसरा है सपोर्ट और चौथा है स्टेटस का। अब सबसे जो पहला है ऑर्डर का, इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर जो आपके ऐप में आपके एरिया के हिसाब से जो भी ऑर्डर होंगे वो आपको दिखाई देंगे। अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी आप यहाँ पर ऑर्डर में आप जाओगे तो यहाँ पर ऑल ओवर सिटी के आपको सभी ऑर्डर दिखाई देते हैं, यानी ऐसा नहीं है कि आपके लोकेशन में आपके नज़दीक के ऑर्डर आपको दिखाई देंगे। अगर आप कोई ऐसे एरिया में हो जहां पर इसका ऑर्डर का रेशियो ज़्यादा होता है तो फिर आपको आपके नज़दीक के लोकेशन के ऑर्डर दिखाई देंगे। लेकिन आप सिटी से कहीं आउटसाइड अगर आप रहते हो और वहां पर से भी अगर आप इसमें लॉगिन कर लोगे तो आपको ऑर्डर ऑल सिटी के अंदर के भी दिखाई देंगे, जिसमें आपको इसका पिकअप का जो लोकेशन होता है वो पिकअप का लोकेशन 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 30 किलोमीटर तक का भी आपको यहाँ पर दिख सकता है, क्योंकि आपका जो लोकेशन है वो ऑर्डर से काफ़ी दूर है। तो यहाँ पर एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसमें अगर आप अच्छा ऑर्डर लेना चाहते हो तो आपको जो मेन एरिया है आपके शहर का उसमें जाकर ही आपको काम करना होता है, क्योंकि अगर आप आउटसाइड से अगर आप इसमें लॉगिन कर लोगे तो आपको ऑर्डर अंदर सिटी के ही दिखाई देंगे या जिस एरिया में ऑर्डर ज़्यादा होते हैं वही के ऑर्डर आपको दिखाई देंगे। तो पहली ऑर्डर हो सकता है कि आपको थोड़ी सी दूर की मिले, यानी कि पिक करने के लिए आपको ज़्यादा दूर जाना पड़े। एक बार आप वहाँ पर ऑर्डर पिक करने के लिए चले गए, फिर आपको आपके एरिया के नज़दीक के वहाँ पर के जो भी ऑर्डर है वो आपको दिखाई देंगे। तो फिर इसके बाद नीचे एक दूसरा ऑप्शन है प्रोफाइल का। प्रोफाइल में आपको आपका फोटो, आपका नाम, आपका आईडी कार्ड वो सब कुछ दिखाई देता है। इसके बाद तीसरा ऑप्शन है सपोर्ट का। अगर आपको सपोर्ट यानी कोई प्रॉब्लम आपको कस्टमर केयर में अगर बात करनी है या ऑर्डर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप वहां पर उस ऑप्शन में जाके आप कस्टमर केयर से बात कर सकते हो। और चौथा ऑप्शन है स्टेटस का। स्टेटस का ऑप्शन यहाँ पर क्या है, आप जब भी लॉगिन जाना चाहते हो तो आपको इस स्टेटस वाले ऑप्शन पे आपको टिक करना है, आप लॉगिन हो जाते हो। और जब भी आपको लॉग आउट करना है यानी कि आपको काम बंद करना है तो इस स्टेटस वाले ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है, यानी कि आप लॉग आउट हो जाओगे। तो इस तरह से चारों ऑप्शन का यूज होता है। अब अब मैं आपको मैंने जो ऑर्डर डिलीवर की है तो ऐप में किस तरह से ऑर्डर आती है, कैसे आपको डिलीवर करनी है और कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट में बता देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पर स्टेटस में जाके आप लॉगिन हो जाओगे, लॉगिन होने के बाद आपको आपके ऐप पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि सभी ऑर्डर आपको दिखाई देंगे। अब उसमें से जो भी ऑर्डर आपको सिलेक्ट करना है उसमें आपको क्या करना है, उस ऑर्डर पर आपको टिक कर देना है। जैसे आप टिक कर दोगे तो इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको टेक ऑर्डर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप टेक ऑर्डर पर क्लिक कर देते हो तो फिर आपको यहाँ पर एस पे क्लिक कर देना है, यहाँ पर I am waiting पे क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर लास्ट ओके पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक कर दोगे इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। अब इस तरह से दो लोकेशन, दो एड्रेस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। सबसे पहला जो एड्रेस है वो पिकअप का एड्रेस है, यानी कि यहाँ पर हमें ऑर्डर पिक करने के लिए जाना है। और दूसरा नीचे का जो एड्रेस है यहाँ पर हमें ऑर्डर को डिलीवर करने के लिए यानी कि ड्रॉप करने के लिए जाना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर से एड्रेस पिक करने के लिए यानी कि हम कस्टमर के पास एड्रेस पिक करने के लिए जाते हैं, उससे भी पहले आपको करना क्या होता है, सबसे पहले जो एड्रेस है इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो नीचे आपको कस्टमर का फ़ोन नंबर और आपको मैप का लोकेशन दिखाई देगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको कस्टमर को कॉल करना है। यहाँ पर ज़्यादातर लोग क्या गलती कर देते हैं, डायरेक्ट यहाँ पर से मैप का लोकेशन यानी कि मैप लगा देते हैं और कस्टमर के एड्रेस पर चले जाते हैं। अब एड्रेस पर पहुंचे तक क्या हो जाता है कि ज़्यादातर कस्टमर क्या कर लेते हैं कि अगर कोई बंदा ऑर्डर को पिक करने के लिए अगर जल्दी नहीं आता है वो ऑर्डर को कैंसिल कर देते हैं। तो इसमें होता क्या है कि आप लोकेशन पर पहुंच जाओगे लेकिन ऑर्डर आपके ऐप में दिखाई नहीं देंगी। तो इसलिए आपको ये गलती नहीं करनी, आपको सबसे पहले यहाँ पर कस्टमर से बात करनी है, उनको बताना है कि आपकी ऑर्डर यहाँ पर मुझे मिल चुकी है और मैंने वो एक्सेप्ट कर ली, अब मैं आपकी ऑर्डर पिक करने के लिए आपके लोकेशन पर आ रहा हूँ। तो ऐसा आप जब कस्टमर से बात कर लेते हो तो इसके बाद फिर कस्टमर जो है वो आपका वेट करता है। तो जैसे आप कस्टमर से बात कर लोगे उसके नीचे आपको माय रूट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और लोकेशन आपका मैप ओपन हो जाएगा, फिर आपको कस्टमर के लोकेशन पर पहुंच जाना है। जैसे आप कस्टमर के लोकेशन पर पहुंच जाओगे तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हो, आप जैसे स्टार्ट ऑर्डर पर टिक कर दोगे तो यहाँ पर you have arrived यानी कि आप कस्टमर के लोकेशन पर पहुंच चुके हो, तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपका जो पहला लोकेशन है वो लोकेशन आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, वहाँ पर से जो भी पार्सल है वो पार्सल आपको लेना है। पार्सल लेने के बाद आप क्लोज एड्रेस पर आप जैसे टिक कर दोगे, क्लिक कर दोगे तो वहाँ पर से आपको उस पार्सल का फोटो लेना होता है। अब जैसे आप प्रोडक्ट का फोटो निकाल लेते हो उसके बाद आपको यहाँ पर क्लोज वन एड्रेस पे आप जैसे क्लिक कर दोगे तो एड्रेस फिनिश यानी कि पहला जो हमारा एड्रेस है वो क्लोज हो चुका है यानी कि कंप्लीट हो चुका है।
अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सेकंड वाला जो ऑप्शन है गो टू लास्ट पॉइंट, इस पर आपको क्लिक करना है। यानी कि अभी आप सेकंड वाले ऑप्शन पर आप जाने के लिए निकल चुके हो। अब यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन नीचे का एड्रेस का होता है उस पर आप जैसे क्लिक कर दोगे, इसके नीचे आपको कस्टमर का फ़ोन नंबर भी दिखाई देगा और मैप का लोकेशन भी दिखाई देता है। तो यहाँ पर से आप पहले कस्टमर को आप कॉल करके इन्फॉर्म करा दो कि मैं यहाँ पर से आपका ऑर्डर लेकर निकल चुका हूँ, और फिर आपको गो टू लास्ट पॉइंट पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर से आपको आपका जो लोकेशन है, जैसे आप वहाँ पर पहुँच जाते हो, फिर आपको नीचे आई अराइव्ड पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आप जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हो you have arrived, तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको अब जो आपका ऑर्डर है वो ऑर्डर का आपको फिर से यहाँ पर एक फ़ोटो लेना होता है और फोटो लेने के बाद आपको यहाँ पर क्लोज ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लोज ऑर्डर कर देते हो तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हो एड्रेस फिनिश, यानी कि हमारा जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो चुका है। फिर यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको जो आपका ऑर्डर है वो आपको फिनिश करके आपको दिखाई देगा। अब वो ऑर्डर चेक करने के लिए आप यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर आप एक्टिव ऑर्डर में जाके चेक कर सकते हो और आपके प्रोफाइल में जाने के बाद भी आपको अर्निंग में जो आपका ऑर्डर अर्निंग है वो आपको दिखाई देगा और जो भी आपका प्लेटफॉर्म चार्ज कट हुआ है वो भी आपको वहाँ पर दिखाई देता है। तो दोस्तों इस तरह से आप borzo में ज्वाइन करके आप पार्ट टाइम और फुल टाइम में एक अच्छा अर्निंग कर सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में।